तो आज की इस ब्यूटी वीडियो में मैं आपको बताऊंगी आयोवेदिक ट्रिप्स फॉर हेयर ग्रोथ अगर आप भी लंबे बालों के शौकीन हैं तो आज मैं आपको कुछ ऐसी ट्रिप्स बताऊंगी जिससे आप अपने बालों की लंबाई घर बैटे ही बढ़ा सकते है So have a look on my video ट्रिप नामबर वन खुश्पुदार जटा मासी जटा मासी एक ऐसी आयोवेदिक जड़ी बूटी है जो नैचुरली आपके बालों को और लंबा करती है तो अगर आप भी लंबे बालों के शौकीन हैं तो आपको इस जड़ी बूटी को अपने बालों पर लगाना चाहिए चाहिए तो आप दवाई के रूप में भी इस जड़ी बूटी को खा सकते हैं इसको खाने से जल्दी ही आपके बाल और भी लंबे और घने हो जाएंगे चिप नामबर चू आवला आवला जिसे इंग्लिश में हम इंजियन गूस पेरी के नाम से भी जानते हैं भारतियों के अंदर आवला आजकल काफी जादा फेमस हो गया है और आपके शड़ी के हर रोग और बालों की समस्या के लिए आवला काफी जादा इंपोर्टन है तो आपको आवले को रात भर भी गो कर उसके पेस्ट को अपने बालों पर लगाना चाहिए इससे भी आपके गिरते जड़ते बाल की समस्या दूर हो जाती है आप चाहे तो सुबा उठकर कच्चे आवले को भी खा सकते हैं इसको खाने से आपके बालों की लंबाई जल्दी ही बढ़ने लगी ब्रिंग राज एक ऐसी लोग पर रह जड़ी बूटी है जो काफी जादा फेमस है ब्रिंग राज का तेल आपने शयद सुना ही होगा यह आपके बालों को काला करने में और बालों की लेंथ को बढ़ाने में काफी जादा यूज किया जाता है तो आप इसके लिए भ्रिंग राज की पत्यों को ले ले और उनको अच्छे से पीस कर एक गाड़ा सा पेस्ट त्यार कर ले फिर इस पेस्ट को आपको रोजाना अपने बालों पर लगाना है और कुछी दिनों में आप देखेंगे कि आपके बाल लंबे और घने हो जाएंगे लंबे बालों के लिए मेथी मेथी दाना बालों के लिए काफी जादा अच्छा होता है तो आपको राद भर मेथी के दानों को गरम पानी के अंदर डाल कर रग देना है फिर सुबा उठकर इसको आप मिक्सर के अंदर पीस लीजिए इस पेस्ट को बालों में लगाने से आपके बालों की लंबाई तो बढ़ती ही है साथ ही आपके बाल और भी घने और मोटे हो जाते है चेप नामबर फाइव एलोवीरा जेल एलोवीरा जेल आपको सीधा पौधे में से निकाल कर उसकी जेल को अलग करना है फिर इस जेल को आप डेली अपने बालों पर मसाज करें एलोवीरा जेल आपके बालों की लंबाई बढ़ाने में काफी जादा मदद करता है और इससे आपके बालों की कंडिशनिंग भी नैचुरल ही हो जाएगी अश्वगंदा एक ऐसी आयूरवेदिक जड़ी बूटी है जो आपके जड़ते बालों की समस्या को बंद करता है तो अगर आप भी अश्वगंदा के पाउडर के अंदर गरम पानी को मिला कर अपने बालों को उस पानी से धोएंगे तो आपके बाल जल्दी ही लंबे हो जाते हैं और जिन लोगों को सफेद बालों की समस्या रहती हैं उनके लिए भी अश्वगंदा एक अच्छा काम करती है तो आज की इस ब्यूटी वीडियो में हमने जाना की कैसे आप अपने बालों की लंबाई को और बढ़ा सकते हैं तो अगर आप भी इन आयुरवेदे जड़ी बूटियों का इस्तमाल करेंगे तो आपके बाल नैचुरली ही लंबे हो जाएंगे So this much is for today and I will be back with more beauty videos on my channel For that subscribe my channel Vionet Lifestyle Till then stay happy and stay beautiful Bye